हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Comic World 2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अनिल मोहन की नॉवेल POTEBABA का तीसरा भाग। मखानी बिना रोके आगे बढ़ता रहा तो महाजन फौरन ठिठक कर बोला, वो हमें देखते ही मार सकते हैं जगमोहन। तुम खामा खा डर रहे हो, मैं उन्हें जानता हूँ। मखानी मुस्कुराया, मुझे तुम पर यकीन नहीं। क्या मैं तुम्हारे साथ नहीं जा रहा वहाँ? मुझे अपनी जान प्यारी नहीं क्या? महाजन हिचकिचाया, आओ भी, वहाँ इन लोगों के बीच पहुँच कर तुम्हें अच्छा लगेगा। ना चाहते हुए महाजन मखानी के साथ आगे बढ़ गया। बस्ती वालों की निगाह उन पर पड़ी तो वहाँ शोर सा उठ खड़ा हुआ। वो सब इनके इर्द गिर्द इकट्ठे होने लगे। सबकी निगाहों में उत्सुकता थी। मखानी, शौरी की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। इन्हें बोल कमला रानी से मिलना है तुम्हें। कमला रानी? मखानी के होठों से निकला। वो यहाँ है? हाँ, वो तो कब से तेरा इंतज़ार कर रही है। महाजन ने उलझन भरी निगाहों से उसे देखते हुए कहा, तुम किससे बात कर रहे हो? तुम नहीं समझोगे, चुपचाप देखते रहो। फिर वो आसपास खड़ी भीड़ से बोला, कमला रानी से मिलना है मुझे। उसी पल शोर सा उठा। एक आदमी भीड़ में से आगे आया, आओ मैं तुम्हें कमला रानी के पास ले चलूँ। कहकर वो एक तरफ चला गया। मखानी और महाजन साथ हो गए। हैरानी है कि तुम इन सब लोगों को जानते हो, महाजन बोला। जवाब में मखानी मुस्कुराया, बोला कुछ नहीं। तुम यहाँ पहले आ चुके हो जगमोहन? नहीं, ये मेरी पहली बार है, मखानी बोला। तो तुम्हें यहाँ के बारे में पहले से ही जानकारी होगी। चुप रहो, धीरे धीरे तुम्हें तुम्हारे सवालों के जवाब खुद ही मिल जाएंगे। कई झोपड़ियों के पास से गुजरकर वे एक बड़ी सी झोपड़ी के बाहर पहुँचे, जो कि छह झोपड़ियों जितनी बड़ी थी। उसके सामने खुली जगह थी। वो आदमी मखानी से बोला, तुम रुको, मैं कमला रानी को तुम्हारे आने की खबर देता हूँ। उससे कहना मखानी आया है। वो आदमी सिर हिलाकर झोपड़े में प्रवेश कर गया। महाजन उलझन भरे स्वर में मखानी को देखता क्या उठा, क्या नाम बताया तुमने अपना? मखानी। वो मुस्कुराया। क्या तुम्हारा पूरा नाम जगमोहन मखानी है? नहीं। तो तुमने अपना नाम मखानी क्यों बताया? वो मुझे इसी नाम से जानती है। लेकिन कमला रानी है कौन? वो आ गई। महाजन की नज़र झोपड़े की तरफ उठी। अभी अभी कमला रानी बाहर निकली थी, सजी संवरी, हरे रंग के चमकते कपड़े पहन रखे थे, बालों को पीछे करके बांध रखा था, होंठों पर लिपस्टिक, चेहरे पर मेकअप, वो हसीन लग रही थी। उसे देखते ही मखानी का चेहरा खिल उठा। कमला रानी, मखानी मेरे प्यार। मखानी उसकी तरफ दौड़ा। कमला रानी भी आगे बढ़ी। अगले ही पल दोनों एक दूसरे की बाहों में थे। महाजन हैरान परेशान था जगमोहन का ये रूप देखकर। बस कर कमला रानी, भौरी की फुसफुसाहट कमला रानी के कान में पड़ी। काम की तरफ ध्यान दे। कमला रानी ने उसी पल मखानी को अपने से अलग किया। चल भीतर चलते हैं। मखानी व्याकुल से कह उठा। भौरी कहती है पहले काम। कुछ देर की बात नहीं, मुझे भौरी की बात माननी है पहले, काम के वक्त बाकी बातें नहीं। उसी पल शौरी की आवाज़ मखानी के कानों में पड़ी। कमला रानी को देखकर तू सब कुछ भूल जाता मखानी। क्या करूं, अपने पर काबू नहीं रख पाता।
काबू रख, काम कर। उसके बाद तेरे को और कमला रानी को अकेले में जाने का मौका मिलेगा। ठीक है, मखानी ने मुँह लटका कर कहा। कमला रानी की नज़र महाजन पर गई। तो इसे ले आया है तू? एक ही? बाकी भी टापू पर हैं, अपने आदमी भेज और उन्हें मंगवा ले। अभी भेजती हूँ। तू किसके रूप में है कमला रानी? ये काल चक्र का भीतरी हिस्सा है। यहाँ मैं इस बस्ती की मालकिन के रूप में हूँ। ये सब बस्ती वाले मेरा हुक्म मानते हैं। कल ही मैं यहाँ आई। भौरी ने मुझे यहाँ पहुँचाया। जो यहाँ की मालकिन थी, वो कमरे में सोई पड़ी है। तब तक सोई रहेगी जब तक मैं अपने काम करके चली नहीं जाती। उसी का रूप मुझे भौरी ने दिया है। क्या उसका नाम भी उसका नाम भी कमला रानी है? नहीं। कल मैंने बस्ती में सबसे कह दिया था कि अब मेरा नया नाम कमला रानी है। यही वजह रही है कि तुम्हें मुझ तक आने में कोई परेशानी नहीं हुई, कमला रानी ने कहा। तेरे को अपने करीब पाकर मैं बहुत खुश हूँ। ये बात है, छोड़ आगे का काम कर। तू बाकी लोगों को पकड़ने के लिए बस्ती के आदमी भेज और मैंने सब तैयारी कर रखी है। आज रात ही मैं देवा और मिन्नों का मुकाबला कराकर एक की जान। लेकिन वो लोग तो तय किए बैठे हैं कि उन्हें झगड़ा नहीं करना, मखानी ने कहा। वो बेवकूफ़ हैं सब। मेरे इंतज़ाम के सामने वो बौने हैं। वो कैसे? तभी महाजन पास आ पहुँचा। तुम दोनों क्या बातें कर रहे हो? महाजन उलझन में बोला, ये कौन सी जगह है? मखानी और कमला रानी की नज़रें मिली। इसका इंतज़ाम कर। हंसराज, कमला रानी ऊँचे स्वर में क्या उठी? किस इंतज़ाम की बात कर रहे हो तुम? मखा, महाजन ने मखानी से पूछा। तेरा इंतज़ाम। मखानी जहरीले स्वर में मुस्कुरा पड़ा। मेरा इंतज़ाम? क्या मतलब? महाजन चौका। मैं जगमोहन नहीं हूँ। नहीं है जगमोहन तू? महाजन अचकचाया। ये कैसे हो सकता है? मैं जगमोहन का नकली रूप हूँ, मखानी हूँ मैं। मखानी ने कड़वे स्वर में कहा, काल चक्र का हिस्सा हूँ। ओ, महाजन चौका। तभी बीस बरस का हट्टा कट्टा काला सा व्यक्ति वहाँ पहुँचा। महाजन इन पलों में समझ नहीं पाया कि क्या करे। बोल कमला रानी, हंसराज बोला, इस टापू पर कुछ अजनबी लोग आए हैं। कितने मखानी? कमला रानी ने मखानी को देखा। आठ हैं, लक्ष्मण और सपन को मिलाकर। उन आठों को पकड़ ले आओ। अपने आदमी हर तरफ़ भेज दो। अभी उन्हें पकड़ मंगवाता हूँ। कहने के साथ ही हंसराज वहाँ से चला गया। कमीने, तभी महाजन गुस्से से मखानी पर झपट पड़ा। कमला रानी ने उसी पल जोरदार ठोकर महाजन के पेट पर मारी। महाजन पेट पकड़कर चीखता हुआ दूर जा गिरा। वाह कमला रानी, तूने तो कमाल कर दिया। मखानी हंस पड़ा। कमला रानी ने दूर खड़े आदमी को बुलाकर कहा, इसे पकड़कर कैद में रखो, सख्त पैरा लगवा दो। जी, कहकर वह आगे बढ़ा और खड़े होते महाजन को बाहाँ से पकड़ लिया। छोड़, महाजन ने क्रोध से बाहाँ छुड़वानी चाहिए, परंतु उसने बाहाँ नहीं छोड़ी और किसी को ऊँची आवाज़ में पुकारा। फ़ौरन ही दो आदमी वहाँ पहुँचे। वो तीनों महाजन को थामे वहाँ से ले गए। कैसे फड़फड़ा रहा है, मखानी बोल पड़ा। लक्ष्मण और सपन कौन है? मोमो जिनने अपना काम निकालने के लिए उन पर अधिकार कर रखा है। समझी। मखानी प्यार से कमला रानी को देखने लगा। ऐसे मत देख। कमला रानी ने गहरी सांस ली। दिल में कुछ होता है। मैं तो तुझे पाने के लिए मरा जा रहा हूँ। पूछ मत, हाल मेरा भी ऐसा ही है। लेकिन ये काम निपटाना है मुझे। भौरी कहती है कि काम के बाद मुझे, वो मुझे और तेरे को पूर्व जन्म की दुनिया में ले जाएगी। शौरी ने उससे बात कर ली है।
वहाँ हम सप्ताह में एक बार मिला करेंगे। सप्ताह में एक बार? कम नहीं लगता तेरे को? कम तो है, परंतु मैं भौरी को धीरे धीरे तैयार कर लूँगी कि कम से कम सप्ताह में दो बार हमें मिलने दे। तू भी इस बारे में शौरी को राज़ी करना। वो भी क्या दिन थे जब मैं बूढ़ी होती थी। लाठी टेक कर चला करती थी और अपनी मौत का इंतज़ार कर रही थी। मैं भी तो बुढ़ा था, लेकिन शौरी ने मुझे जवानी दी, तेरे से मिलवाया। कितना अच्छा हो गया अब सब कुछ। कालचक्र कितना अच्छा है कि हमें हर तरफ़ से मौज करा रहा है। बदले में उसके थोड़े से काम ही तो करने पड़ते हैं। बातों में मैं वक्त ख़राब कर रही हूँ। वो सब लोग जल्दी ही आ जाएँगे, उनके लिए तैयारी भी करनी है। तो भीतर आराम कर, मेरे हिस्से के काम अभी बाकी हैं, जाने दे मुझे। कहकर कमला रानी आगे बढ़ने को हुई कि मखानी ने उसका हाथ थाम लिया। छोड़, तू जल्दी गर्म हो जाता और एक चुम्मी दे दे, मैं तो तभी मखानी के कानों में शौरी की फुसफुसाहट पड़ी। तू मानेगा नहीं मखानी, एक चुम्बी ही तो ले रहा। कमला रानी का हाथ छोड़ दे, उसे जाने दे, उसे बहुत काम करने हैं। शौरी की फुसफुसाहट उसके कानों में पड़ रही थी। लो, छोड़ दिया। मखानी ने नाराज़गी भरे स्वर में कहा और कमला रानी का हाथ छोड़ दिया। कमला रानी हँसी, बोली, लगता है शौरी से डांट पड़ी है। इसके साथ ही वो चली गई। मखानी नाराज़गी से वहीं बैठ गया। मखानी, शौरी की फुसफुसाहट पुनः कानों में पड़ी। तूने मेरे को एक चुम्मी भी नहीं लेने दी। मखानी उखड़े स्वर में क्या उठा। ये चोचले छोड़ मेरी बात सुन, गंभीर बात है। क्या? मखानी अभी भी उखड़ा पड़ा था। आज की रात फैसले की रात है। वो कैसे? जथुरा के पास ज़्यादा वक्त नहीं है। इन कामों में वो वक्त बर्बाद कर सके। ये टापू समुद्र के बीचों बीच है और कालचक्र का ही हिस्सा है। आज की रात बीतेगी तो ये टापू वापस समुद्र में चला जाएगा। ऐसा क्या? हाँ, आज की रात तूने और कमला रानी ने सफल होके ही रहना है। सफल? देवा और मिन्नो में से एक ही बचे। दोनों मर जाएँ तो बहुत अच्छा, नहीं तो एक को मरना ही चाहिए। समझ गया, परंतु हम कालचक्र का हिस्सा हैं, सीधे सीधे उन्हें नहीं मार सकते। तभी तो कमला रानी कुछ योजना के साथ चल रही है। कैसी योजना? कमला रानी बताएगी तेरे को। उसने देवा और मिन्नो में झगड़ा कराने का इंतज़ाम तय कर रखा है। जथूरा के पास ज़्यादा वक्त नहीं है, फैसला आज ही, आज की रात ही होगा। शौरी की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। ना हुआ तो? तू ये क्यों सोचता है कि फैसला ना हुआ? देवा और मिन्नो ने आपस में झगड़ा ना करने के बारे में तय कर रखा है। ये बात छोड़ो, कमला रानी इस बात को संभाल लेगी। मखानी चुप रहा। फिर भी तेरे को बता देता हूँ कि अगर आज रात फैसला ना हुआ तो क्या होगा? क्या होगा? जथूरा सबके लिए पूर्व जन्म में आने का रास्ता खोल देगा। ये क्या बात हुई? मखानी के होठों से निकला। जथूरा तो उन्हें पूर्व जन्म में आने से रोक रहा है। हाँ, परंतु वह फैसला कर चुका है कि आज रात काम नहीं हुआ तो जतूरा उन्हें पूर्व जन्म के रास्ते की तरफ़ ढकेल देगा। जतूरा यहाँ पर इनमें से किसी पर भी वार नहीं कर पा रहा, जबकि पूर्व जन्म से उसकी ताकत से लोग कांपते हैं। वहाँ पर इसका एक बार ही इन सबको खत्म करने के लिए बहुत होगा। शौरी की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। जथूरा पहले तो इन सबके पूर्व जन्म में प्रवेश करने पर परहेज कर रहा था, तूने ही मेरे को बताया था। अवश्य उसे इन सबके पूर्व जन्म में आने का परहेज था।
अब भी है। देवा और मिन्नो एक साथ पूर्व जन्म में पहुँचेंगे तो दोनों के ग्रह मिलकर जथूरा का नुकसान करेंगे। लेकिन अब जथूरा का विचार बदल गया लगता है। शायद उसकी शक्तियों ने उसे संकेत दिया है कि वो देवा और मिन्नो को मात दे सकता है, या ऐसा ही कुछ है। असल बात तो जथूरा जानता होगा, परंतु तुम लोगों ने भरपूर चेष्टा करनी है कि आज रात ही देवा और मुन्नो में से एक खत्म हो जाए। मैं और कमला रानी इस बात की पूरी चेष्टा करेंगे। अगर तुम लोग सफल रहे तो हो सकता है कि जथूरा खुश होकर तुम दोनों को इनाम दे दे। कैसा इनाम? तेरे को और कमला रानी को हमेशा के लिए एक साथ रहने का मौका दे दे वो। फिर तो मैं बोर हो जाऊँगा। कमला राज, कमला रानी के साथ रहकर? हाँ, हर वक्त वो मेरे पास रहेगी तो मैं बोर नहीं होऊँगा। उसे देखकर कहीं और मुँह मारने का मौका ही नहीं मिलेगा। शौरी के हंसने की आवाज़ मखानी के कानों में पड़ी। हंसता क्यों है? तू तो बहुत चालाक है मखानी। घर का माल भी खाना चाहता हो, बाहर का भी। स्वाद बदलने में बुराई तो नहीं है। इसका जवाब तो तेरे को कमला रानी ही देगी। उसे मत बताना ये बात, वरना वो नाराज़ हो जाएगी। चिंता मत कर मखानी, कमला रानी भी तेरे से कम नहीं है। कम नहीं है? क्या मतलब? मतलब छोड़, काम की तरफ़ ध्यान दे। तुम दोनों के पास काम के लिए आज की रात बची है। देवराज चौहान नगीना बांके रुस्तम चट्टानी इलाके से पेड़ों वाले इलाके में प्रवेश कर चुके थे, परंतु अभी तक उन्हें कोई नज़र नहीं आया था। छोरे, बोल बाप, यो टापू कहाँ पे स्थित होवे? अपन को क्या मालूम बाप, मारे को पता होवे, तेरे को नहीं मालूम। बाकेलाल राठौर ने सिर हिलाया। वे सब मध्यम गति से आगे बढ़ते जा रहे थे। तो क्यों पूछेला बाप, बात करने को मन करो हो। अपन को तो हर तरफ़ समुद्र ही लगेला बाप, ये टापू खास होइला। एक बात तुम लोगों ने महसूस की? नगीना बोली, कोई पक्षी या जानवर भी नज़र नहीं आ रहा है, जबकि इस हरी भरी जगह पर दोनों की मौजूदगी होनी चाहिए। लफड़े वाली जगह लगेला है बाप। देवराज चौहान की निगाह हर तरफ़ दौड़ रही थी, उसके चेहरे पर कठोरता थी। आप क्या सोच रहे हैं? नगीना ने पूछा। मेरे ख्याल में कालचक्र ने हमें मुसीबत वाली जगह पर ला फेंका है। इस टापू पर ज़रूर कुछ खास है। ये आप कैसे कह सकते हैं? जथूरा का फेंका कालचक्र यही हमें यहाँ पर नहीं लाने वाला। आपका मतलब है कि यहाँ खतरा आएगा? ज़रूर, परंतु हम समझ नहीं पा रहे कि खतरा कैसा होगा। देवराज चौहान ने भिजे स्वर में कहा। हम खतरों को वट दो देवराज चौहानों, बाकेलाल राठौर कह उठा। यह जथूरा के काल चक्र का खतरा होगा बाके, जिसका मुकाबला करना हमारे बस से बाहर की बात है। उसने हमें खिलौना बनाकर रखा हुआ है अभी तक। हमने उसे देखा नहीं, परंतु वो हमें देख रहा होगा। हम यो जथूरा पूर्व जन्मों में होवे? हाँ, हम पूर्व जन्मों में पहुंचकर जथूरा को वट दियो, बाकेलाल राठौर गुर्राया। मुझे यह आसान नहीं लगता। क्यों? पूर्व जन्म के बाहर की इस दुनिया में वो हमें खत्म नहीं कर सकता। उसकी ताकत हम पर काम नहीं कर रही, परंतु पूर्व जन्म में उसकी ताकत पूरा काम करेगी हम पर। वो कितना शक्तिशाली है, इसका आभास तो हमें हो ही चुका है। पूर्व जन्म में पहुँच गए तो वो हमें पलों में ख़त्म कर देगा। देवराज चौहान ने सोच भरे स्वर में कहा। ऐसा होता तो वो तुम सबको पूर्व जन्म में आने से रोकता नहीं, नगीना क्या उठी। दीदी परफेक्ट कहला है, रुस्तम राव ने कहा। हम पूर्व जन्म में जाके जतुरा को वट दियो। बाप, पूर्व जन्म में जाने का रास्ता किधर होइला? हम ढूंढो रास्तों को, हम। तभी देवा के कानों में फुसफुसाहट पड़ी। देवा? देवराज चौहान बुरी तरह चौंका। पोते बाबा? उसके होंठों से निकला। हाँ मैं ही हूँ। पोते बाबा की फुसफुसाहट पुनः कानों में पड़ी। पोते बाबा फिर आगे हुए?
बाकेलाल राठौर तीखे स्वर में कह उठा, मुझे सुन रहे हो देवा? हाँ तुम तो जगमोहन के पास ही आते थे। वो हालात दूसरे थे, अब हालात बदल गए पोते बाबा की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। अब हालातों को क्या हुआ है? देवराज चौहान बोला, जग्गू वो नहीं है जो तू समझ रहा है। क्या मतलब? जो तेरे पास था वह जग्गू का बहरूप था, कालचक्र का हिस्सा था। असली जग्गू तो वो था जो सोहनलाल को लेने उसके फ्लैट पर गया था, परंतु उसके बाद ये तेरे पास लौटा, जो जग्गू का बहरूप कालचक्र का हिस्सा था। देवराज चौहान से कुछ कहते न बना सच्चाई सुनकर। देवा तो तो जो मेरे साथ जगमोहन था वो नकली था? देवराज चौहान के होठों से निकला। हाँ वो काल चक्र का पैदा किया जग्गू यानी कि मखानी था। और नगीना? देवराज चौहान की निगाह नगीना की तरफ़ गई। बेला इस वक्त असली है तेरे पास, परंतु वो नकली थी, जो बंगले पर आई थी, वो कमला रानी थी। देवराज चौहान के कदम ठिठक गए, बाकी सब भी रुके। मैं तेरी बात का विश्वास क्यों करूँ पोते बाबा? देवराज चौहान ने कहा। मैं कभी भी कोई बात गलत नहीं कहता। तूने ही कहा था कि तू जतूरा का सबसे खास सेवक है। ये बात तो मैं अब भी कहता हूँ। तो तू ये सब बातें मुझे क्यों बता रहा है? अगर सच कह रहा है तू। मैं जानकारी दे रहा हूँ तो तू ले, तुझे क्यों ऐतराज़ होता है? पोते बाबा की आवाज़ कानों में पड़ी। सबसे बड़ी बात तो यह है कि जतूरा का सबसे खास सेवक मेरे से सच बात क्यों बोलेगा? तेरी बात गलत भी नहीं है। मुझे तेरी बात का ज़रा भी भरोसा नहीं है, देवराज चौहान ने कहा। मैंने पहले ही कहा है कि मैं झूठ नहीं बोलता। मैं इतना जानता हूँ कि तू जतूरा का सेवक है, सबसे खास सेवक। फिर तू हमारे हक में बात क्यों करेगा? क्योंकि इसकी भी कोई वजह पैदा हो गई है कि मैं तुम्हारे काम आऊँ। कैसी वजह? वो वजह कम से कम अभी तो नहीं बता सकता। क्यों? मेरी अपनी मजबूरी है, लेकिन सही वक्त आया तो ज़रूर बताऊँगा। क्या तू जथूरा के साथ नहीं है? जथूरा के साथ हूँ। वो हमारा दुश्मन है। हाँ। तो तू हमारा दोस्त नहीं हो सकता। तुम्हारा शुभचिंतक तो बन सकता हूँ। तू हमारी चिंता क्यों करेगा पोते बाबा? क्योंकि तेरे एक एहसान का उधार है मुझ पर। पूर्व जन्म का एहसान, उसी एहसान को बराबर कर रहा हूँ। कैसा एहसान? बेकार की बातों में वक्त बर्बाद मत कर देवा। मैं बहुत खतरे उठाकर तेरे तक इस कालचक्र के हिस्से में प्रवेश कर चुका हूँ। मेरा फ़ायदा उठा सकता है तो उठा, जबकि मैं चाहता हूँ कि तू मेरा फ़ायदा उठा ले। कैसा फ़ायदा? मेरी बातें सुनने में ही तुम्हारा फ़ायदा है। सुना, देवराज चौहान के माथे पर बल पड़े हुए थे। यो थारे को फंसावो हो। इसो की बत्तियों में बत्तियों में मत फंसनो देवराज चौहान, बाकीलाल राठौर गुस्से से बोला। यह भरोसे के काबिल नहीं वाला बाप, रुस्तम राव की आँखें सिकुड़ चुकी थी। नगीना असमंजस में खड़ी थी। मेरी बातें सुनने में तो कोई ऐतराज़ नहीं, मानो या ना मानो ये तुम लोगों पर है। इस बार पोते बाबा की आवाज़ सबने स्पष्ट सुनी। मैं अपना फ़र्ज़ पूरा करना चाहता हूँ। कैसा फ़र्ज़? देवा के काम आना चाहता हूँ। यो तो अजीबो बातों होवे, जथूरा का सेवा उसके दुश्मन के काम आए हो। मैं अपनी समझ के हिसाब से जो कर रहा हूँ वो ठीक है। पोते बाबा की आवाज़ में गंभीरता आ गई। पहले इसकी बात सुनेला बाप, तभी देवराज चौहान बोला, तुम कहते हो कि मेरे साथ यहाँ पर जगमोहन नहीं, उसका बहरूप था। हाँ पोते बाबा की आवाज़ सबने सुनी। तो जगमोहन कहाँ है? गुलचंद को भूल रहे हो तुम। हाँ वो भी, दोनों कहाँ हैं?
कमला रानी ने उन्हें कालचक्र के भीतर की परतों में फंसा दिया है। इस वक्त वो दोनों कालचक्र में फंसे पड़े हैं। कहाँ? क्या करोगे जानकर? क्योंकि तुम अभी कालचक्र को जानते ही कहाँ कालचक्र को तो ठीक से जथूरा भी नहीं जानता क्योंकि इसका निर्माता उसका भाई सोबरा है। सोबरा ने जथूरा को हानि पहुँचाने के लिए कालचक्र जथूरा जथूरा पर फेंका था, परंतु वक्त रहते जथूरा को सोबरा की हरकत का आभास हो गया और जथूरा ने बड़ी ताकत का इस्तेमाल करके कालचक्र को बंदी बना लिया और उसके कंट्रोल करने वाली स्थिति पर काबू पाकर कालचक्र का मालिक बन बैठा। कालचक्र के भीतर क्या है, कौन सी चीज़ कैसे काम करती है, इस बात को तो जथूरा भी नहीं समझ पाया ठीक से। देवराज चौहान सोचों में डूबा खामोश रहा। POTEBABA की आवाज़ फिर आई। लेकिन इतना बता देता हूँ कि जग्गू और गुलचंद बिल्कुल ठीक है अभी तक तो। तुम तो हमारे वास्ते वो हड्डी हो कि ना तो खाई जावे ना उगली जावे। मुझ पर भरोसा रखो। POTEBABA का सर गंभीर था। तुम कहो क्या कहना चाहते हो? देवराज चौहान ने कहा। मैं तुम्हें आने वाले खतरे से सतर्क करने आया हूँ, जिसमें तुम लोग अब फंसते जा रहे हो। खतरे के बारे में बताओ। जथूरा ने इस बात का फैसला ले लिया है कि तुम लोग बेशक पूर्व जन्म में आ सकते हो। पहले तो वो हमें पूर्व जन्म में आने से रोक रहा था। हाँ क्योंकि तुम लोगों का पूर्व जन्म की यात्रा पर जाना उसके लिए नुकसान देता। तो अब उसे नुकसान नहीं रहा। मेरे ख्याल में उसने कोई इंतज़ाम कर लिया इस बारे में। कैसा इंतज़ाम? उस बारे में मुझे खबर नहीं। POTEBABA की धीमी आवाज़ सब सुन रहे थे, परंतु उसका निश्चिंत हो जाना इसी तरफ़ संकेत करता है कि उसे भरोसा है कि तुम लोग उसे नुकसान नहीं पहुँचा सकोगे। फिर इस पर भी आज की रात उसने कालचक्र को छूट दे रखी है कि वो चाहे तो देवा और मिन्नों में झगड़ा कराकर किसी एक या दोनों को ख़त्म करा सकता है और कालचक्र ऐसा करने की भरपूर चेष्टा करेगा। आज रात? हाँ कुछ ही देर में अंधेरा होने वाला है। तुम हमारे लिए क्या कर सकते हो? मैं सिर्फ़ तुम्हें सूचना दे सकता हूँ, वही दे रहा हूँ। POTEBABA की आवाज़ सुनाई दी। मैं Mona Chaudhary से झगड़ा नहीं करूँगा, देवराज चौहान ने कहा। कमला रानी ऐसे हालात पैदा कर देगी कि तुम झगड़ा करो। कमला रानी यहाँ है? इस टापू पर कालचक्र का पूरा घेरा है। बहुत बड़ी बस्ती है जंगली जैसे लोगों की। कमला रानी उनके सरदार के रूप में यहाँ मौजूद है। जग्गू यानी कि मखानी उनके पास पहुँच चुका है। कमला रानी अपनी तैयारी में लग चुकी है। नील सिंह को कैद कर लिया गया है और बाकी सब लोगों को पकड़ने के लिए आदमी भेजे जा चुके हैं। तुम्हारा मतलब कि हमें आदमी पकड़ ले जाएँगे? हाँ एक टोली इसी तरफ़ आ रही है। हम उनका मुकाबला करेंगे और कोई फ़ायदा नहीं होगा। तुम लोग उनसे मुकाबला नहीं कर सकते। तो हम क्या करें? वो तुम्हें सबको कैद कर लेंगे। तुमने कहा कि कालचक्र के पास आज की रात है। एकाएक देवराज चौहान बोला हाँ आज रात के बाद क्या होगा? कालचक्र यूँ तो तुम लोगों को ख़त्म कर देगा आज रात, या नहीं भी कर सका तो सुबह तक कालचक्र सिमट जाएगा। कालचक्र की सब चीज़ें अपने में सिमटती चली जाएँगी। सुबह तुम लोग खुद को गहरे समुद्र के बीचों बीच पाओगे, जहाँ से किनारा सैकड़ों मील दूर होगा। POTEBABA की आवाज़ में गंभीरता थी। देवराज चौहान के होंठ सिकुड़ गए। फिर हमारा क्या हुआ? मैं नहीं जानता, परंतु ये मुझे पता है कि उस स्थिति में तुम्हारे पूर्व जन्म में प्रवेश करने के दरवाजे खुल जाएँगे। तुम लोग पूर्व जन्म के उस हिस्से में पहुंचोगे जहाँ चतुरा का साम्राज्य है। अगर हम ज़िंदा रहे तो? हाँ, अगर ये रात तुम सबने सुरक्षित निकाल ली तो।
रात ठीक से बीत जाए, इसके लिए हमारे हक में कोई बेहतर बात बताओ। मैं कुछ नहीं कर सकता, परंतु मोमोजिन शायद कुछ करे। मोमोजिन? वो तो जथुरा के लिए काम करता। हाँ, परंतु मैंने उसके भीतर इंसानी इच्छाएँ जगा दी हैं। अब उसके भीतर ममता के भाव आ गए हैं। वो किसी का बुरा नहीं कर सकता, अच्छा ही करेगा, क्योंकि इंसानी इच्छाएँ उसे चैन से नहीं बैठने देती। वो अब कहाँ है? टापू पर ही है। लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा के पास ही कहीं होगा। उसकी ड्यूटी उन दोनों से काम लेने की है। देवराज चौहान के चेहरे पर सोचें दौड़ रही थी। तुम जथुरा के बारे में बताओ कुछ। वो माना हुआ वैज्ञानिक और तपस्या करके उसने शक्तियाँ भी हासिल कर रखी हैं। ये सच है कि उसका मुकाबला कर पाना आसान नहीं है। वो करामाती इंसान है। हर कोई उसे इज्जत देता है। सच कहूँ तो वो शानदार है। और तुम उससे गद्दारी कर रहे हो? जाहिर है कि गद्दारी की भी कोई वजह होगी। वो वजह हमें नहीं बता रहे तुम। जब वक्त आएगा ज़रूर बताऊंगा, पोते बाबा ने कहा। इस वक्त तुम्हें अपने बारे में सोचना चाहिए। तुमने कहा कि आज रात कालचक्र सिमट जाएगा। हाँ, तो कालचक्र के उस हिस्से का क्या होगा जहाँ जगमोहन और सोहनलाल हैं? वो हिस्सा वैसे का वैसे ही रहेगा जब तक जग्गू और सोहनलाल का जतूरा कोई फैसला नहीं लेता। कैसा फैसला? चंद पलों की खामोशी के बाद पोते बाबा की आवाज़ सुनाई दी। सब कुछ तुम पर और मिन्नो पर निर्भर है। आज रात फैसला हो जाएगा कि कालचक्र तुम दोनों में से एक को खत्म करा पाने में सफल होता है या नहीं। अगर कालचक्र सफल हो गया तो जथुरा की सारी परेशानी खत्म हो जाएगी, क्योंकि देवा और मिन्नो की जोड़ी टूट चुकी होगी। जो बचेगा उसके ग्रह जथुरा का मुकाबला करने के काबिल नहीं रहेंगे। ऐसी स्थिति में जतूरा किसी को भी किसी की भी परवाह नहीं करेगा। परंतु तुम्हारे और मिन्नो के बच जाने की स्थिति में जतूरा चाहेगा कि तुम सब पूर्व जन्म में प्रवेश कर जाओ, ताकि जो उसने सोच रखा है वैसा सलूक वह तुम लोगों के साथ करा सके। अब वो यूं ही नहीं तुम सबको पूर्व जन्म में आने देगा। उसके पास यकीनन तगड़ा इंतज़ाम होगा। तुम उस इंतज़ाम के बारे में नहीं जानते? नहीं जानता, क्योंकि मैं अभी वापस पूर्व जन्म में लौटा नहीं, जतूरा से बात की नहीं। तो तुम्हें कैसे पता चला कि जतूरा क्या प्रोग्राम बना रहा है? सेवकों से सेवकों से बात करके। सेवक तुम्हें कहाँ मिल गए? मेरी तारें पूर्व जन्म की दुनिया से जुड़ी हुई हैं। वो वहाँ है, मैं यहाँ हूँ, परंतु हमारे पास एक दूसरे से बात करने का साधन है। मैं उन सेवकों से बात करके ताज़ा हाल जान सकता हूँ। वो तुम्हें सुन सकते हैं? देवराज चौहान ने पूछा। अवश्य सुन सकते हैं। इस वक्त तुम हमसे जतूरा से गद्दारी से भरी बातें कर रहे हो, इन्हें भी तो वो सुन। इस वक्त हमारी बातों को वो नहीं सुन सकेंगे। क्यों? मैंने कुछ देर के लिए वो चीज़ अपने से अलग कर दी है जिसकी वजह से वो बातें सुनते थे। ओह, आज की रात तुम लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। मैं चाहता हूँ कि तुम लोग पूर्व जन्म में प्रवेश कर जाओ, परंतु ये तभी हो सकता है। मैं चाहता हूँ कि तुम लोग पूर्व जन्म में प्रवेश कर जाओ, परंतु ये तभी हो सकता है जबकि तुम और मिन्नो ये रात ठीक से बिता लो। थारी बातों ने तो मारे को और परेशान कर दिया है, बाकीलाल राठौर बोला। आने वाले वक्त की थोड़ी सी तस्वीर मैंने पहले दिखा दी है। हालातों से मुकाबले के लिए खुद को तैयार कर लो। मारे को हथियार दो ना और बोले हो मुकाबले के तैयार हो जाओ। मैं अब जाऊंगा, पोते बाबा की आवाज़ आई। वो लोग करीब आते जा रहे हैं। मारे का फंसा के खुद भागो। उसके बाद पोते बाबा की आवाज़ नहीं आई। चारों एक दूसरे को देखने लगे। नगीना क्या उठी। सबसे बड़ा सवाल है कि हम पोते बाबा की बात का विश्वास करें या ना करें। अपन को तो पोते बाबा फ्रॉड दिखेला, तुम क्या कहला बाप?
मारो, मारा तो दिमाग भी ठप हो गयो है। मुझे पोते बाबा की बात का भरोसा नहीं, नगीना ने कहा। हो तो मारे को भी नहीं, पर दिल का हो कि पोते बाबा की बात इस बारो मानो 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 ही लो। जो भी पोते बाबा ने कहा है कि, जो भी पोते बाबा ने कहा है वो सच झूठ के रूप में जल्दी हमारे सामने आ जाएगा। देवराज चौहान ने सोच भरे स्वर में कहा, वो कहता है कि आज की रात फैसले की और रात आने में ज़्यादा वक्त नहीं। अब क्या करें? यहाँ रुके रहने से कोई फ़ायदा नहीं। किस दिशा में जाना है ये भी पता नहीं। मेरे ख्याल में इसी तरह आगे चलते हैं। चल लो। वो सब पुनः पहले की तरह आगे बढ़ने लगे। पेड़ घने थे, दिन का प्रकाश कम हो रहा था। कहीं कहीं तो ज़मीन अंधेरे में डूबी दिखने लगती। पोते बाबा की बातों ने मारी तो खोपड़ी हिला दी। बाकेलाल राठौर जैसे अपने से कह उठा, आयो, मारे पैरों में बमो फोड़ो और चल दियो, छोरे। बाप, पोते बाबा बोलो हो कि हम रात को बचोगे हो तो कत्ल को पूर्व जन्म में प्रवेश करो। हाँ बाप, खतरे वाला मामला बनेला। पूर्व जन्मों में खतरो बहुत बड़ो बड़ो हुए। तुम तो हर खतरे को बढ़ेला बाप। मजाको नहीं छोड़ो। पूर्व जन्मों में जाने के सोच के मारा दिल बजो। रुस्तम राव ने नगीना को देखकर कहा, दीदी, पूर्व जन्म में जाने का सोचकर तुम्हें कैसा लगेला? अभी रात बीच में बाकी है रुस्तम। क्या मतलब? पोते बाबा की बात सच माने तो ये रात हम पर भारी पड़ सकती है, नगीना ने गंभीर स्वर में कहा। कैसे दीदी? काल चक्र कोई मामूली चीज़ नहीं है, उसका एहसास हमें हो चुका है। वही कालचक्र हम सबको घेरने वाला है कि रात के अंधेरे में देवराज चौहान और Mona Chaudhary का झगड़ा करवा सके। खास तौर से कालचक्र की ये कोशिश होगी तो खुद ही सोचो कि वो कितनी खतरनाक कोशिश होगी। परफेक्ट बोलेला दीदी, जैसे भी हो हमें ये रात आराम से गुजारनी होगी बिना झगड़े के, जो कि मुझे संभव नहीं लगता। मारी तो खोपड़ी हिल गयो, बहना की बातों में दमो होवे। नगीना ने खामोशी से चल रहे देवराज चौहान को देखा। आप भी तो कुछ कहिए, नगीना ने कहा। मेरे पास कहने को कुछ नहीं है, देवराज चौहान बोला। अगर पोते बाबा ने सच कहा है तो रात को बहुत कुछ हो सकता है। जब तक हालात मेरे सामने ना हो मैं कुछ नहीं कह सकता। देवराज चौहान का सर कठोर था। हालात तो रात को ही हमारे सामने आएंगे, नगीना बोली। रुस्तम राव कुछ कहने लगा कि शब्द उसके होठों में ही रह गए। खटका हुआ था, स्पष्ट आवाज़ उभरी थी, जैसे किसी के पाँव के नीचे सूखी टहनियाँ आ गई हैं। वे चारों ठिठके। नज़रें हर तरफ घूमी। तभी एक आदमी दिखा जिसके हाथ में कुल्हाड़ी जैसा हथियार था। वो सूखी लकड़ियों पर खड़ा था। उन लकड़ियों पर या तो उसने पैर जानबूझकर रखा था या अनजाने में आ गया था। उसे देखते ही देवराज चौहान के चेहरे पर छाई कठोरता में बढ़ोतरी हो गई। पोते बाबा को पहली बात तो सच होइला बाप, यो तो कल्ला ही दिखे साथ में कोई ना होवे, हम इसो इसको वट दियो। तभी देवराज चौहान बिजली की सी तेजी से पलटा। उसके कानों ने सरसराहट सुनी थी। दूसरी तरफ उसने दो व्यक्ति देखे। फिर उनके इर्द गिर्द फैले व्यक्तियों के दिखने में बढ़ोतरी होने लगी। पूरा घेरा था वो उन पर पड़ चुका था। हम घिर चुके हैं, देवराज चौहान ने कठोर स्वर में कहा। ये संख्या में बहुत ज़्यादा इनका मुकाबला करना बेवकूफ़ी होगी। यो तो मारो को कुत्तों की तरह खींच के ले जाए हो।
घेरा तंग होने लगा। बचने को, बचने का कोई रास्ता नहीं था। Mona Chaudhary और पारसनाथ तेज़ी से आगे बढ़े जा रहे थे। वो जिस तरफ़ चल पड़े थे, वो चट्टानों से भरा खुला इलाका था। सूर्य पश्चिम की तरफ़ चल रहा, चलता रहा था। समुद्र से लहरें टकराकर उनकी आँखें चौंधिया रही थीं। ठंडी हवा उन्हें राहत पहुँचा रही थी। वे दोनों समुद्र के किनारे किनारे आगे बढ़ते जा रहे थे। अगर यहाँ कोई रहता है तो समुद्र के किनारे अवश्य कोई इंसान दिखेगा, Mona Chaudhary बोली। रहना, रहता तो ज़रूर होगा Mona Chaudhary, पारसनाथ ने कहा। ये तुम कैसे कह सकते हो? वीरान जगह पर हमें ला फेंकने से जथूरा का कोई मतलब हल नहीं होने वाला। क्या पता वो चाहता हो कि हम यहाँ पर भूख प्यास से तड़प कर मर जाएँ? ये संभव नहीं। क्यों? जगमोहन ने मुझे अपनी और POTEBABA की बातचीत के बारे में बताया था। POTEBABA ने कहा था कि जथूरा हम सब लोगों पर सीधे सीधे कोई वार नहीं कर सकता कि जिससे हमारी मौत हो सके। जथूरा का ऐसा वार तब तक सफल नहीं हो सकता जब तक हम इस पूर्व जन्म में प्रवेश न कर जाएँ। पारसनाथ बोला, वो हम में झगड़ा करवा कर ही हमें मौत दे सकता है और इसी कारण उसने हम सबको एक जगह इकट्ठा किया है। हम झगड़ा नहीं करेंगे। मेरे ख्याल में तो जथूरा की निगाहों में सबसे कमज़ोर कड़ी तुम हो। मैं? वो कैसे? क्योंकि तुम्हें जल्दी गुस्सा आ जाता है। एक बार तो मुझसे गलती हो गई पारसनाथ, जो मैं सपन चड्डा की बातों में आ गई, परंतु अब ऐसा नहीं होगा। सपन चड्डा और लक्ष्मण दास पर जथूरा के गुलाम मोमो जिन ने काबू पाया हुआ है, दोनों उसके कहने पर चलने को मजबूर थे। ये सब विस्तार से जानने के लिए पढ़ें अनिल मोहन कपूर प्रकाशित उपन्यास जथूरा। मोमो जिन इस वक्त टापू पर ही मौजूद है, क्योंकि लक्ष्मण दास और सपन चड्डा भी यहाँ हैं। Mona Chaudhary की निगाह आगे बढ़ते हुए बातें करते हुए हर तरफ़ घूम रही थी। रास्ते में आने वाले छोटे बड़े पहाड़ी पत्थरों को वो पार करते जा रहे थे। हाँ, उन दोनों की हरकतों से हमें सतर्क रहना होगा। वो मोमो जिन्न के हाथों फंसे फिर कोई गड़बड़ कर सकते हैं। दोनों के बीच कुछ चुप्पी ठहरी। उनके शरीर पर पड़ने वाली सीधी धूप कभी कभी शरीर में चुभन पैदा कर देती थी। कुछ देर बाद ये चट्टानी इलाका खत्म होता दिखा। दूर सामने घने पेड़ों का जंगल नजर आ रहा था। अभी तक कोई नज़र नहीं आया, पारसनाथ ने कहा। हो सकता है उन पेड़ों की तरफ कोई आबादी हो, Mona Chaudhary बोली। हमें वापस भी जाना है। काम अधूरा छोड़कर वापस जाने का कोई फ़ायदा नहीं। हम आगे जाएँगे, टापू का पूरा चक्कर लगाकर लौटेंगे। क्या पता टापू कितना बड़ा है, पारसनाथ ने गंभीर स्वर में कहा। देखते हैं। Mona Chaudhary ने पारसनाथ को देखा। शायद आगे हमें जगमोहन महाजन मिल जाए। पारसनाथ ने सहमति से सिर हिला दिया। दोनों आगे बढ़ते रहे। सोहनलाल का हम सबके बीच ना होना अजीब बात है, पारसनाथ बोला। सिर्फ वही नहीं है यहाँ, इसकी अवश्य कोई वजह होगी। क्या तुम्हें जथूरा की कुछ याद है? नहीं, Mona Chaudhary ने कहा। अभी तक तो ये नाम मुझे सुना हुआ नहीं लगता। तभी एक पत्थर उनके आगे आकर गिरा। दोनों चौंके। उसी पल फुर्ती से पलटे। फिर दोनों के चेहरों पर ही आश्चर्य नाच उठा। पीछे कुछ कदमों के फासले पर मुस्कुराता हुआ पेशी राम फकीर बाबा खड़ा था। शरीर पर सफ़ेद धोती, माथे पर चंदन का तिलक, चांदी जैसे बाल पीछे को जाते हुए, गले में मालाएँ पड़ी थीं। चेहरे पर ऐसा तेज था कि देखते ही बनता था। अब उसके चेहरे की झुर्रियों में कुछ बढ़ोतरी हो गई थी पहले के मुकाबले। Mona Chaudhary और पारसनाथ ने कम से कम इस वक्त तो पेशीराम को देखने की कल्पना नहीं की थी। दोनों ने अपने चेहरे पर छाए हैरानी के भावों को संभाला। पेशीराम तुम? Mona Chaudhary के होंठों से निकला। कैसी हो मिन्नो? ठीक हूँ।
और तुम परसों मज़े में हो? पेशी राम ने पारसनाथ से पूछा। पारसनाथ ने उसे देखते हुए सहमति में सिर हिला दिया। पेशी राम दो कदम आगे आया और ठिठक गया। सामने ही दूर तक जाता कभी ना खत्म होने वाला समुद्र था। मैंने सोचा था कि इस बार तुमसे, तुम में से किसी को, किसी से नहीं मिलूँगा। हालातों का मुकाबला तुम लोगों को स्वयं ही करने दूँगा। तो अब क्यों आए पेशीराम? Mona Chaudhary ने पूछा। हालात बिगड़ चुके हैं। ये तुम्हें अब पता चला? मैं सब हालातों पर नज़र रखे हुए था, परंतु अब मुझे सामने आना ही पड़ा। तुम लोग काल चक्र में फंसे हुए हो। मालूम है पेशीराम, बात सिर्फ़ इतनी ही होती तो मैं सामने ना आता। तो तुम लोगों का मुकाबला जथूरा से है। वो शैतान है, या यूँ कहें कि, या यूँ कह लो कि बड़ा विद्वान है। Mona Chaudhary और पारसनाथ की नज़र पेशीराम पर पड़ी। जथूरा के मौत के खेल के सामने तुम लोग कमज़ोर हो, वो तुम सबको हरा देगा। यही कहने आए हो? पेशीराम गंभीर नज़र आने लगा। मैं चाहता हूँ कि तुम सब वापस पलट जाओ, जथूरा के रास्ते से हट जाओ। Mona Chaudhary के होंठ सिकुड़े, चेहरे पर कड़वे भाव आ ठहरे। सुना सुना Mona Chaudhary? पारसनाथ ने कठोर स्वर में कहा, अच्छी तरह से सुना। तुम जानती हो मिन्नो कि मैं तुम्हें कभी भी गलत राय नहीं दूँगा, पेशीराम बोला। लेकिन अब तो बूढ़ा हो गया पेशीराम, Mona Chaudhary ने व्यंग्य से कहा। बेशक मैं बूढ़ा हो गया हूँ, पेशीराम ने गंभीर स्वर में कहा। मैं तो कब से इस शरीर को त्यागने की इच्छा रखता हूँ, परंतु श्राप में फंसा पड़ा हूँ। जब तक तेरे और देवा में दोस्ती न करा दूँ, तब तक मुझे श्राप से मुक्ति नहीं मिलेगी। मैं अपने शरीर को त्याग नहीं सकता। बूढ़े पर बूढ़ा होता जाऊँगा। तीन जन्मों से मैं इस शरीर के साथ जी रहा हूँ। अगर तुम्हारे इस जन्म में मैं मैं भी मैं अपनी कोशिश में सफल न हुआ तो मुझे तुम लोगों के चौथे जन्म का इंतज़ार करना होगा। फिर वहाँ कोशिश। ये बातें पुरानी हो चुकी हैं। मेरे लिए तो नहीं है। मेरा तो वही जन्म चला आ रहा है। पहले जन्म में सब तेरी ही गलतियाँ थी। तूने ही मुझे देवा के खिलाफ भड़काया था। उसी का तो फल मैं अभी तक भुगत रहा हूँ। पेशीराम, पारसनाथ कह उठा, बात अब की है। इन हालातों की करो तो बेहतर होगा। हमारे पास वक्त कम है, अंधेरा होने वाला है। पेशीराम ने अपने बूढ़े चेहरे पर हाथ फेरा। कुछ पलों तक वहाँ खामोशी रही, फिर पेशीराम क्या उठा, तुम लोग शायद जथुरों का मुकाबला ना कर सको, वो तुम पर भारी पड़ेगा। तुम क्यों चिंता करते हो? Mona Chaudhary ने कहा, मुझे ही तो चिंता करनी है। अगर तेरे को या देवा को कुछ हो गया तो मुझे तुम दोनों के अगले जन्म का इंतज़ार करना पड़ेगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम लोग जथुरा के रास्ते से हट जाओ। हम में से कोई भी जथुरा के रास्ते में नहीं आया। जथुरा ही हमारे रास्ते में आया था पेशीराम। हाँ, उसकी शक्तियाँ उसे संकेत दे रही थी कि देवा और मिन्नो का पूर्व जन्म के उस हिस्से में प्रवेश हो सकता है जहाँ उसका साम्राज्य फैला हुआ है। ऐसा होना जथुरा के लिए नुकसानदेह होगा। यही वजह रही कि आशंका में भरा जथुरा पहले से ही ऐसे इंतजाम में लग गया कि तुम लोग पूर्व जन्म में प्रवेश ना कर सको, परंतु उल्टा होता रहा। जथुरा की चेष्टाएं तुम लोगों के इरादों को मजबूत करती चली गईं पूर्व जन्म में प्रवेश करने को। बेशक यह जथुरा की गलती थी तुम लोगों को रोकने की चेष्टा करना, परंतु ये सच है कि वो तुम सबसे ताकतवर है। उसका कुछ बिगाड़ पाना आसान नहीं है। तुम्हें मैं पीछे हटने को कह, कह रहे हो? हाँ, पीछे कैसे हटेंगे? हम तो जथुरा के फेंके काल चक्र में फंसे पड़े हैं, Mona Chaudhary बोली। मैं तुम सबको काल चक्र से बाहर ले आऊँगा।
तुम लोगों की सामान्य दुनिया में पहुँचा दूँगा। फिर क्या होगा? फिर तुम लोगों का सामना जथुरा से नहीं होगा। सब कुछ पहले की तरह हो जाएगा। तुम हमें कालचक्र से बाहर निकालने को क्यों उतावले हो रहे हो? क्योंकि जथुरा भी ऐसा ही चाहता है। जथुरा से मिले हो तुम? नहीं, परंतु मैंने अपनी शक्तियों से जथुरा के विचारों को महसूस किया है। जथुरा ऐसा चाहता है तो वह हमें इस कालचक्र से स्वयं ही निकाल सकता है। वो मजबूर है, नहीं निकाल सकता। क्यों? अपनी मर्ज़ी से वो किसी को भी कालचक्र में फंसा सकता है, परंतु कालचक्र में फंसे व्यक्ति को कालचक्र से बाहर निकाल पाना उसके बूते से बाहर की बात है। जब कोई कालचक्र में फंसता है तो कालचक्र की भीतरी शक्तियाँ सक्रिय उठती हैं, जिन पर जथुरा का कोई अधिकार नहीं है। फिर तो वही होगा जो कालचक्र की शक्तियाँ चाहेंगी। जथुरा या तुम हमें कालचक्र से बाहर निकालने को व्याकुल क्यों हो? मैंने अपनी वजह तुम्हें बताई दी है और जथुरा भी नहीं चाहता कि तुम लोगों का पूर्व जन्म में प्रवेश हो। तुम लोग अगर पूर्व जन्म में प्रवेश कर जाओगे तो जथुरा की ताकतों से तुम लोगों का झगड़ा होगा। जथुरा सोचता है कि ऐसा होने पर उसका कीमती समय बर्बाद होगा, उसके सेवकों का वक्त बर्बाद होगा। तो तुम चाहते हो कि जथुरा का वक्त बर्बाद ना हो? मैंने जथुरा की सोचों को पढ़ा है। तुम भी तो चाहते हो कि हम पूर्व जन्म में प्रवेश ना करें। अवश्य चाहता हूँ, क्योंकि जथुरा से कोई मुकाबला नहीं कर सकता। वो आज के वक्त की महाशक्ति है। पेशी राम ने गंभीर स्वर में कहा, मुझे तुम लोगों की चिंता है। आने वाले बुरे वक्त को मैं रोकना चाहता हूँ। क्या तुमने आने वाले वक्त की झलक देखी है? नहीं, मैंने भविष्य में नहीं झांका। अपने विचार ही व्यक्त कर रहा हूँ, पेशीराम बोला। तुम्हें भविष्य में झांकना चाहिए था, शायद जीत हमारी हो। अब भविष्य में झांकने का वक्त निकल चुका है। वैसे तुम्हें मेरी राय मान लेनी चाहिए। देवराज चौहान से इस बारे में बात की? देवा से तभी बात करूँगा जब तुम्हारी हाँ हो। हमेशा तुम्हारी तरफ़ से समस्या आती है मिन्नो। मुझे अब पीछे हटना गंवारा नहीं, Mona Chaudhary ने ठोस स्वर में कहा। मैं जानता था मिन्नो कि तू मेरी बात नहीं मानेगी। जथूरा हमारे रास्ते में आया, उसी ने हमसे झगड़ा किया। पीछे हटना है तो वो हटे, हम क्यों हटें? वो ताकतवर है, जो होगा देखा जाएगा, मैं इससे डरती नहीं। तुम्हारा क्या विचार है परसू? क्या तुम मिन्नो को समझाओगे कि मैं Mona Chaudhary के जवाब से सहमत हूँ पेशीराम। तुम और नील सिंह को तो मिन्नो की बात कभी गलत लगती नहीं। पहले जन्म में भी मिन्नो की बात पर आँख मूंद कर विश्वास कर लेते थे और अब भी वही सब कुछ है। कुछ भी तो नहीं बदला। Mona Chaudhary क्या उठी। हमारे पास वक्त कम है पेशीराम, हमें जाना है। ज़बरदस्ती तो मैं कर नहीं सकता, लेकिन आज तुम्हें एक बात कहना चाहूँगा मिन्नू। कहो, मैंने हमेशा तुम्हें रोका है कि देवा से झगड़ा नहीं करो, परंतु तुम्हें आज कहूँगा कि देवा से झगड़ा कर। Mona Chaudhary चौंकी, पारसनाथ के माथे पर बल पड़े। तू सच में बूढ़ा हो गया पेशीराम, Mona Chaudhary के होंठों से निकला। पेशीराम मुस्कुराया। क्या कहना चाहता है तू? सीधी तरह बता। जथूरा ने कालचक्र का वक्त कम कर दिया है। सिर्फ़ आज की रात बाकी है कालचक्र की, उसके बाद कालचक्र सिमट जाएगा अपने में, परंतु आज की रात फैसले की है। कैसे फैसले की? जथूरा आज रात तेरे और देवा में झगड़ा कराकर एक को तो ज़रूर खत, ज़रूर ख़त्म करवाना चाहेगा, और तू चाहता है कि मैं देवा के साथ झगड़ा करूं? हाँ, ये नहीं होगा। कमला रानी सब इंतज़ाम कर चुकी है, उसके आदमी तुम दोनों को ले जाने के लिए आ रहे हैं। कमला रानी कौन है? कालचक्र का ही हिस्सा है वो। इसी टापू पर कालचक्र की एक बस्ती है।
उन सबकी बड़ी बनी हुई है कमला रानी इस वक्त। Mona Chaudhary के होठ भिज गए। देवा और अन्य लोग कमला रानी की कैद में पहुँच चुके हैं, पेशीराम ने पुनः कहा। तू मेरा दिमाग खराब कर रहा, मैं नहीं कर रहा। काल काल चक्र ने तुम सबको परेशान कर रखा है। मेरी बात भूलना मत, आज रात तेरे को देवा से झगड़ना कभी नहीं। मैं जथुरा की चाल को सफल नहीं होने दूँगी, Mona Chaudhary गुर्रा उठी। पेशीराम मुस्कुराया। तू कुछ छिपा रहा है पेशीराम, पारसनाथ बोला। मैं तो सिर्फ़ इतना कह रहा हूँ कि जथुरा कालचक्र के माध्यम से देवा और मिन्नो में झगड़ा कराकर एक को खत्म करवा देना चाहता है। रात की सारी तैयारियाँ कमला रानी कर चुकी है। तू Mona Chaudhary को झगड़ा करने को कह रहा, इसी में मिन्नो का भला है। भला? वो कैसे? सब सामने आ जाएगा। एक बात और कह दूँ कि जग्गू बहरूप है, वो असली नहीं है। ओह तो जगमोहन कहाँ है? जग्गू और गुलचंद भी कालचक्र में वो दोनों इकट्ठे हैं। Mona Chaudhary के चेहरे पर कठोरता आ ठहरी थी। पारसनाथ के होठ भी भिज गए थे। अब मेरा जाने का वक्त हो गया है, पेशीराम ने गंभीर स्वर में कहा। जो बातें मैंने कही हैं वो याद रखना। कुछ ही देर में कमला रानी के लोग तुम दोनों को पकड़ने के लिए यहाँ होंगे। उनसे मुकाबला करने की चेष्टा मत करना, कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसके साथ ही पेशीराम का शरीर धुंधला सा पड़ता चला गया। कुछ पलों के लिए ऐसा लगा जहाँ वो खड़ा है, वहाँ धुंध सी आ गई हो। पेशीराम का शरीर उसी धुंध में छिप सा गया था। जब वो धुंध छटी तो पेशीराम वहाँ नहीं था। Mona Chaudhary का सोच से भरा चेहरा कठोर हुआ पड़ा था। पारसनाथ बोला, पेशीराम जाते जाते कह गया है कि जो उसने कहा है वही याद रखा जाए, वो किया जाए। लेकिन उसने मुझे देवराज चौहान से झगड़ा करने को क्यों कहा? ये तो वही जानता होगा। मैं उसकी बात नहीं मानूँगी। जैसे हालात सामने आएँगे उसी के मुताबिक वो आ गए। पारसनाथ के होठों से निकला। Mona Chaudhary की निगाह घूमी। छोटे से घेरे में पच्चीस तीस को अपनी तरफ़ आते देखा उन्होंने। कुछ मत करना पारसनाथ, अपने आप को इनके हवाले कर दो। Mona Chaudhary कठोर स्वर में क्या उठी। दो घंटे की लगातार भागदौड़ के बाद कमला रानी ने झोपड़ी में प्रवेश किया। उसके चेहरे पर थकान सी नज़र आ रही थी। लकड़ी की बनी कुर्सी पर वो जा बैठी कि तभी कानों में भौरी की आवाज़ पड़ी। थक गई कमला रानी? हाँ। कमला रानी ने गहरी सांस ली। सारे काम अपनी आँखों के सामने कराए। तू मेहनती है, तेरे को पूर्व जन्म में ले जाकर अपनी सेविका बनाऊँगी। मखानी से काम क्यों नहीं लिया? वो चुम्मी माँगता है। तो क्या हो गया, दे देती? तू नहीं जानती भौरी, कमला रानी ने कहा। उसका हाथ पकड़ो तो वो गर्म हो जाता है। चुम्बी देती तो जाने क्या हाल हो जाता उसका। भौरी की हँसी सुनाई दी कमला रानी को। औरत के मामले में वो कमज़ोर है, हर वक्त तैयार रहता है। तेरे को तो पसंद है वो? पसंद तो है। तुम दोनों का इस काम के बाद पूर्व जन्म में ले जाएँगे। आज की रात तो बाकी है। हाँ, सिर्फ आज की रात। कल सुबह हम सब पूर्व जन्म में होंगे। मुझे अपने काम की चिंता है कि काम कैसे भी हो पूरा कर दूँ। देवा मिन्नों में से एक को ख़त्म करने को कह रही है। हाँ, यही काम तो तूने मेरे को सौंपा है। ये काम हो जाए तो धतूरा खुश हो जाएगा, तब हमें इनाम अवश्य देगा। मुझे इनाम की ज़रूरत नहीं, मैं तो सफल होना चाहती हूँ, कमला रानी ने कहा। तू मेहनत कर रही है तो ज़रूर सफल होगी। मखानी किधर है? होगा कहीं, मैं तो व्यस्त थी उधर। वो कमला रानी के शब्द अधूरे रह गए। तभी उसने मोमो जिनको एकाएक बड़े होते देखा।
तीन इंच के रूप में पहले से ही झोपड़े में था, परंतु कमला रानी उसकी मौजूदगी भाप नहीं सकी थी। कमला रानी बुरी तरह चौंकी। कौन हो तुम? मोमो जिन्नू कमला रानी, मैं तुम्हें नहीं जानती। भौरी से पूछ मेरे बारे में। तू भौरी को कैसे जानता है? जथूरा का सेवक हूँ, सबको जानता हूँ। जिस काम को तुम कर रही हो, उसे मैं पहले से ही कर रहा था। ये कौन है भौरी? कमला रानी ने पूछा। है तो जथूरा का सेवक मोमो जिन्नी। भौरी की आवाज़ कानों में पड़ी, लेकिन क्या लेकिन? ये कुछ बदला बदला सा लग रहा है, ठीक नहीं लग रहा मुझे। पूछ तो इससे। भौरी कहती है कि तू कुछ बदला बदला लग रहा है, ऐसा क्यों है? मोमो जिन का दिल धड़का, परंतु शांत स्वर में कह उठा, बहुत देर से काम पर लगा हुआ हूँ, आराम करने का वक्त नहीं मिला। लक्ष्मण दास और समन चड्डा को संभालना आसान नहीं। जिन होकर तू ऐसी बातें करता है? कमला रानी बोली। मेरे सामने भी तो परेशानियाँ आती हैं। कमला रानी भौरी की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। इसकी जिन जैसी अकड़ कहाँ गायब हो गई? पूछूँ? पूछ। तुम्हारी जिन जैसी अकड़ कहाँ गायब हो गई? तुम्हारे सामने उस अकड़ को क्या दिखाना? हम सब एक ही तो हैं, जथूरा के सेवक। जथूरा महान है, इसमें कोई शक नहीं। कमला रानी ने कहा, तू मेरे पास क्यों आया? तुम्हारे आदमियों ने लक्ष्मण दास और समन चड्डा को पकड़ लिया है। तो वो मेरे सेवक हैं। आज रात कालचक्र की आखिरी रात है, सुबह कालचक्र सिमट जाएगा, फिर तो मुझे उन दोनों को वापस ले जाना चाहिए। तू चिंता क्यों करता है उनकी? उनके साथ जो होता है होने दे। उन्होंने जतूरा का बहुत काम किया है, वो भी जतूरा को महान मानते हैं, उसके सेवक बनना चाहते हैं। तो मैं उन्हें जतूरा की दुनिया में ले जाऊंगा। क्यों भौरी? कमला रानी बोली, इसकी बात का क्या जवाब दूँ? ये जो करना चाहता है करने दे, इसकी बातों से हमारा कोई नाता नहीं। तू जो मर्जी कर मोमो जिन, जब भी चाहे उन दोनों को तू यहाँ से ले जा सकता है। मेरे लायक कोई सेवा बता कमला रानी। क्या सेवा करेगा तू? जो तू कहेगी, जो जथूरा के हक में होगी। मैं तो जथूरा की सेवा करने के लिए हमेशा तैयार रहता हूँ। अभी तो कोई सेवा नहीं है, होगी तो बताऊंगी। मेरे को पता लगा है कि तू देवा और मिन्नो में आज रात झगड़ा कराने जा रही है। हाँ, उन्होंने सोच रखा है कि वो झगड़ा नहीं करेंगे। कमला रानी विषैले स्वर में मुस्कुरा पड़ी। मेरे जाल से वो बच नहीं सकेंगे। देखूंगा, मोमो जिन ने सिर हिलाया। मैं तुम्हारे पास ही रहूँगा, तुम पुकारोगे तो मैं हाजिर हो जाऊँगा। कमला रानी ने सिर हिलाया। तभी तभी जगमोहन के रूप में मखानी ने भीतर प्रवेश किया। तू यहाँ? मखानी मोमो जिन को देखते ही कह उठा, सबका सेवक हूँ। लक्ष्मण दास और सपन चड्डा को कैद में नहीं रखा, वो खुले में है, मखानी बोला। शुक्रिया। फिर मोमो जिन कमला रानी से कह उठा, मैं जाता हूँ, ज़रूरत पड़े तो बुला लेना। कमला रानी के सिर हिलाने पर मोमो जिन बाहर चला गया। मखानी आगे बढ़कर स्टूल जैसी जगह पर बैठता कह उठा, मैं तेरे से नाराज़ हूँ। मैं तेरी परवाह नहीं करती। कमला रानी ने मुंह बनाकर कहा। परवाह नहीं करती? नहीं, कमला रानी मुस्कुरा पड़ी। साली झूठ मत बोल, नखरे मत दिखा, एक चुम्मा ही मांगा है और तू हवा में उड़ने लगी। चुम्मे के बाद तू अपने पर काबू नहीं रख पाएगा, मैं तेरी आदत जानती हूँ। तो क्या हो गया? वो सब भी हो गया तो? ये काम का वक्त है और तू तो बूढ़ी औरतों की तरह बात कर रही। पहले मैं बूढ़ी थी, अब जवान हूँ, एकदम कड़क। तभी मखानी ने बाज की तरह झपट्टा मारा और कुर्सी पर बैठी कमला रानी को जकड़ लिया। यह क्या करता मखानी? कमला रानी बड़बड़ हड़बड़ाई। कानों में भौरी की हँसी गूंजी। छोड़ छोड़ मुझे। मखानी ने उसी पर उसकी चुम्मी ली और उसे छोड़कर पीछे हट गया। कमला रानी ने अपने को संभाला और उठ खड़ी हुई। मखानी को घूरा। मखानी दांत फाड़कर मुस्कुराया। मैं तेरे को छोड़ूँगी नहीं मखानी के बच्चे। चुम्मी लेने पे तेरा क्या घिस गया? ये काम का वक्त है। मैंने कब कहा कि तू काम ना कर? कमला रानी ने गहरी सांस ली और मुस्कुरा पड़ी। तू बहुत शरारती है मखानी। तो हो जाए, मखानी मुस्कुरा रहा था। क्या? पीछे कमरे में? हो गया ना गर्म? कमला रानी क्या उठी? इसी वास्ते तेरे को चुम्मी नहीं देने देती। मखानी कुछ कहने लगा कि शौरी की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। यह गंभीर वक्त चल रहा है और तू क्या कर रहा है? मैंने क्या किया है? एक चुम्मी तो ली है कमला रानी की। अब तू उसे पीछे वाले कमरे में चलने को कह रहा है? वो तो वो तो मैंने सोचा शायद कमला रानी का मन कर आया कि चुप कर। शौरी का स्वर सख्त हुआ। ये रात कालचक्री की आखिरी रात है, तुम लोगों ने सफल होना है। मखानी ने सिर हिला दिया, फिर बोला, मुझे काम बता, कमला रानी के साथ रहे। ठीक है। मखानी, कमला रानी क्या उठी? मैं कैदियों से मिलने जा रही हूँ। मैं भी साथ चलता हूँ। चल। दोनों झोपड़ी से बाहर निकले। रात का अंधेरा चारों तरफ़ फैल गया था। बस्ती में मशालों द्वारा रोशनी होनी शुरू हो गई थी। जगह जगह मशालों की रोशनी चमक रही थी। बस्ती वाले आते जाते नज़र आ रहे थे। आज बस्ती में उत्साह का माहौल था। शोर सा पैदा हो रहा था। एक जगह लक्ष्मण दास, सपन चड्डा और मोमो जिन बैठे थे कि दोनों को आते पाकर मोमो जिन फुर्ती से उठा और कमर पर हाथ बांधे दिखावे के लिए अकड़ कर खड़ा हो गया। उनके पास आते ही मोमो जिन ऊँचे स्वर में कह उठा, कमला रानी और मखानी आ रहे हैं, सलाम करो इन्हें। लक्ष्मण दास और सपन चड्डा ने फ़ौरन उठकर दोनों को सलाम किया। जो भी खाने पीने को मांगना है इन्हें कह दो, मोमो जिन बोला। खाने पीने को? सपन चड्डा अचकचाया। तुम मुझसे कह रहे थे कि भूख लगी है, वो इनसे कहो। हाँ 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 हमें भूख लगी है, सपन चड्डा ने जल्दी से दोनों से कहा। किसी भी बस्ती वाले से कह दो, वो खाने को दे देगा। कमला रानी ने कहा, मखानी के साथ आगे बढ़ गई। मोमो जिन सपन चड्डा के कानों में बोला, जो भी खाने को मिले मुझे देना, मुझे बहुत भूख लगी है। तू कब मरेगा? सपन चड्डा परेशान से कह उठा। नाराज़ मत हो वो, इस वक्त तुम मेरे कारण ही बस्ती के मेहमान बने हो, वरना कैदी होते। तू अगर हमें यहाँ नहीं लाता तो ये सब नौबत ही नहीं आती, लक्ष्मण दास कह उठा। जथूरा के सेवकों का हुक्म था, बजाना पड़ा। तो उन्हें यह भी कह दे, क्या है कि तेरे से, तेरे में इंसानी इच्छाएँ लौट आई हैं और तुझे भूख लगने लगी है? ये उन्हें पता चल गया तो वो मुझे मार देंगे। धीरे बोलो, कोई सुन लेगा। अब जाओ, खाने को लेकर आओ। कमला रानी भौरी की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। मोमो जिन को जब भी देखती हूँ तो अजीब सा लगता है। क्या अजीब सा? वो मुझे जिन नहीं लगता, उस पर कोई संदेह होता है। ये कैसे हो सकता है? तू नहीं तो मुझे मोमो जिन के बारे में बताया था, अब संदेह कैसा? कुछ समझ नहीं आता, वो कुछ बदला बदला सा लगता है। वहम हो गया है तुझे, कमला रानी ने कहा। कुछ तो बात है, आज की रात बीत जाए फिर मैं ऊपर कहकर मोमो जिन का चेकअप करवाऊँगी। ये बात तू जान। तभी सामने से हंसराज आता दिखा। वो करीब आया।
हंसराज, हमें कैदियों के पास ले चल। कौन से कैदियों के पास जाएँगी? हंसराज ने पूछा। क्या मतलब? कैदियों को जैसे तैसे पकड़ा है, वैसे ही अलग अलग रखा गया है, हंसराज ने बताया। देवा के पास चलते हैं पहले, मखानी क्या उठा। आइए, कहकर हंसराज दो कदम आगे चल पड़ा। सब तैयारी ठीक से हो गई है? हाँ कमला रानी। तो चलिए दोस्तों, इसके आगे की कहानी हम जानेंगे इसके अगले भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।